हेलो फ्रेंद्स वेलकम बेक हो मैं चैनल शटाप इस बेन लाइफ आज मैं आपके साथ फ्लावरिंग प्लांट जो डेलिया होते हैं जो स्पेशली विंटर के बहुत ही सुंदर प्लांट होते हैं और देखिए यह फ्लावर ना बहुत बड़े भी होते हैं मेरे एक एक फ्ला इसके लिए आपको फर्टिलाइजर बहुत सारी क्यार इसको चाहिए होते हैं क्योंकि फ्लावरिंग प्लांट के लाइफ जो इंटर स्पेशल फ्लावरिंग प्लांट होते हैं लाइफ बहुत ही कम होते हैं इसलिए यह बहुत ज्यादा फ्लावरिंग करते हैं तो इसलिए आपको बहुत ही केयर करना होगा इतने ज्यादा फ्लावरिंग बार्ड इसके लिए तो में आज मेरे जो आज वीडियू है इस यह ड्रीय प्लांट के यह पूरे के वारे में में आज श्यार करऊंगी निपार्टिलाइजर वर्टर्इण भूट तेंग की last week उआ खाई नेख़ डेलिया के लिए रीचार सबक्स प्रलाइट का देहन देना होगा क्योंकि अधिस्व ऑप फ्रूटिंग्प्लांस के लिए सनलाइट बहुत ही जरुरी होते हैं आपको डेलिया के लिए एक लेज़्ट्स का सँलाइट फुलावरड अच्छे से खिले इसलिए आपको इसका सुनलाइट निम्ह compliments सान लाइट आपको सुभी की जो six hours का या seven hours का सान लाइट है आप इसमें लगा देना देखना आपका जो फ्लावर है बहुत अच्छे से बरेगा इसका बाड भी बहुत अच्छे से खिलेगा क्योंकि बहुत सारे मेरे ऐसे फ्रेंज होते हैं जिसका प्रॉब्लम होते हैं डल और बरे होने के लिए बहुत जरूरी होते हैं अब बोलती हो वाटरिंग के बारे में यह जो डेलिया होते हैं इसका जो वाटरिंग है इसके बारे में भी आपको ध्यान देना होगा ओबर वाटरिंग से इसका ट्यूबर्स खराब हो जाते हैं और अंडर वाटरिंग से इस करोंगा है इसलिए मैंने दू दिन सेवे मैं इसलिए मेंने दोंके इसे यह और डेलिया के जो लीव्स होते हैं आपको जब भी आप वाटरिंग करो हफते में 2-3 दिन इसका लीव्स जो होते हैं आपको इसमें स्प्रीय करके इसका लीव्स आपको वाश कर देना है क्योंकि leaves healthy रहें तो flowering बहुत अच्छे से होगा इसलिए आप जब भी वाश करोगे इसका जो photosynthesis होते हैं इसका जो खाना है बहुत अच्छे से मिल जाते हैं और flowering भी बहुत अच्छे से हो जाते हैं इसलिए आपको watering करना होगा अब बोलती हो इसका soil mix के बारे में देखिए डेलिया के जो soil mix होते है यह प्रोपर drainage वाली soil होना चाहिए क्योंकि इसमें जब water lock हो जाएगा तब यह plant खराब हो जाए क्योंकि नीचे tubers होते हैं इसलिए गल जाते हैं किसले आपको एक हिस्सा बार्म नीमखली डाल देना जो अब आप इसमें रेभार्ट कावड़ु यह यहां क्यूंक तो आप इसमें कोपुबूबूङ देना और थोड़ी सी fungicide नीमखली डाल देना नीमखली से बहुत अच्छे से यह जो नीचे जो fungal infection हो जाते हैं इसको यह fight कर पाते ही यह soil इसलिए आप यह से वाले soil बनाना ठीक है अब बोलती हो इसके fertilizer के बारे में सब plant के लिए fertilizer बहुत ही ज़रूरी होते हैं और specially जो डेलिया का flower जो आप बड़े डेलिया के flower चाहते हो तो और ज्यादा बढ़ चाहते हो तो इसके लिए तो specially आपको fertilizer का ध्यान बहुत ही ज़रूरी होते हैं अब इसके जो fertilizer है इसके लिए आप जो liquid fertilizer बनाओगे वह आप कैसे बनाओगे मैं आप बताओंगी एक लीटर पानी में आप 3 to 50 ग्राम कोंपूस्ट दोगे इसके बाद इसमें वान स्पून या फाइब ग्राम मास्टर केक दोगो क्योंकि मास्टर केक बहुत ही जरूरी होते हैं फ्लावरिंग प्लांट के लिए फ्लावरिंग प्लांट और फ्रूटिंग प्लांट के लिए मास्टर केक बहुत ही केक बहुत ही ज़रूरी होते हैं तो आप one spoon or five gram इसमें मस्टर केक दो गे और half spoon magnesium इसमें डाल दो गे मा harpspun means two gram इसमें magnesium दोगे इसको आप दो-तिन दिन पाणी के साद डहल करके एक अपर देना दो दीन दीनि imagen आप पानि के साथ डुलिवakan कि वान इस टो वान रिशियो में उसमें ड्रियूट करना आज में पी एच को पी हेस लेवल को ठीक करने के लिए में इसमें इस हीड थी तो और तो से dealt ये डियेन तो तो आप एसे चार और से ठूत देना और डेखना नीचे से यह हो जाए जब भी फटिलाइस करोगे यह नीचे से हो जाए तो ऐसे आप फटीलेजर का ध्यान रखना अग। फटीलेजर का ध्यान रखने से लांट भी healthy रहते हैं और इसका जो flower Teresa B Bolder होते हैं और बहूंत सअरे बार्ड इसमें आते हैं कि अब बोलती हूँ प्रुनिंग के बारे में प्रुनिंग तो डलिया के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं क्योंकि प्रोमीग अच्छे ना हो तो ड Aufgabe और और का जो फ्लावर्र सिम्धिन अच्छा से नहीं खेलते हैं इसलिए आप जब भी से जो ब्रांचेंस निकल आएक क्युमिंग करने से जो ब्रांच के लिए जातोर सब के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं में इसमें स्टैकिंग नहीं किया क्योंकि आपको दिखाना है देखिए इसके लिए ना स्टैकिंग बहुत ही जरूरी होते हैं एक सपोर्ट की बहुत ही जरूरी होते हैं इसलिए आप एक डंडी से, स्टिक से इसको सपोर्ट दे देना ऐसे, बहुत तेज हवाय आते हैं, तब भी इसका रिक्स बढ़ जाते हैं, तो आप ऐसे इसको सपोर्ट दे देना, नहीं तो प्लांट खड़ाब हो जाते हैं, सब खड़ाब हो जाते हैं, अब बानते ना इसक तो आप इसको ऐसे support देना और dead leaves जो होते है dead leaves को आप हटा देना और dead leaves हटाने के बाद देखना यह जो ऐसे वाले जो dead leaves होते है इसको आप हटा देना ऐसे और एक बात specially आप इसको follow करना क्योंकि जब भी एक फ्लावर खटम हो जाते है इसके बाद इसका जो cutting है देखिए मेरा यह जो flower है यह खड़ाब हो गया इसको आप ऐसे वाले जो flower होते हैं इसको cut कर देना नहीं तो क्या होते मैं इसको shears से रखने के लिए में यह बहुत दिन हो गए इसको मैं अम रख दिया क्योंकि इसके shears में growing करूंगी दिखूंगी कि shears से यह होते हैं कि नहीं होते क्योंकि shears से मैं कभी try नहीं किया हूँ मैं tuber से try किया हूँ इसलिए मैं इसको रखी हो तो ऐसे आप जब रखो गया flowering पाना चाहते हो किसी plant से तो क्या होते हैए इसका plants का energy होते है न शीर में बनाने में चले जाते है तो क्या होते है साइड का देखिए बाड बहुत चोटे से होते हैं ट्फलावर भी बहुत अच्छे से नहीं खीलते हैं सद्फ लए जब भी फिलावर इससे ड्राइ हो जाए आफ कैट कर देना है तो क्टन से क्या होते हैं इसका जो एनगी होते है यह यह जो बारसाइड में जो बाड होते हैं इसको खिलने के लिए यह help करते हैं, बहुत अच्छे से खिलते हैं, और flower बहुत अच्छे से बढ़ जाते हैं, यह जो मैं flower लाई हूँ, यह flower है मेरे flowering plant ही, यह में tuber से grow किया हूँ, इसलिए देखिए, आप कभी भी डेलिया को tuber से grow नहीं करना। ग्रो करोंगे मुझा हैं जब लगा मुझा काटिंग नुम्हां करना। ट्रभाट नहीं होगा हैं अशाना मेश हाल इसको बाए मुणां भी ही आपए जब इसकी करें आपेफार ली। मैब फैसंते शेल मारा निखेय शाह मतायी करना, सबसे इसका जो flowering plant होते हैं यह बहुत बरे-बरे होते हैं यह बहुत अच्छे से नहीं बढ़ा होगा इसलिए आप इसका cutting ही लगा देना ठीक है cutting से यह बहुत अच्छे से grow होते हैं मेरा जो यह डलिया का क्ले क्यार का video है मैं त्री पार्ट में divide करूँगी एक तो आज यह tips in care है next जो वीडियो है यह जब winter खतम होगा इसके बाद इसका जो tuber है आप कैसे save करोगे इसके बारे में मैं share करूँगी और इसके बाद जो third video में October यह November में इसको share करूँगी क्योंकि October से October November जो perfect time होते है ट्यूबर काटिंग और शीर्स लगाने का तो उस time में यह video में आपके साथ share करूँगे और आपको दिखाऊंगी कैसे इसको लगाना हो और कैसे इसका grow करना है इस प्लांट के नीचे ट्यूबर होते है इसलिए आप जब भी आप इसका जो side में जो soil होते है आप महीने में एक बार इसमें fungicide डाल देना half spoon fungicide डाल देना नहीं तो निमखली इसमें डाल देना इससे क्या होते है इसके जो soil है यह जो नीचे ट्यूबर होते इसको save करके रखते हैं कोई भी fungal infection हो कोई इंफेक्शन हो इससे प्लांट ट्यूबर को बचा देते हैं और प्लांट भी healthy रहते हैं और आप देखोगे इसका जो लेज्व होते हैं आप देखोगे जब करने नीचे नीचे हो जाते हैं इसके बाद खराब हो जाते है इसलिए आप महीने में एक बार इसमें जो नीम ओयल है ना नीम ओयल का स्प्रेय कर दे सकते हो नहीं तो कोई भी fungicide है फंजिटर का स्प्रेय अप कर सकते हो तो इससे ये फंगल इंफेक्शन है कोई बी किट का जो अटक है उससे ये फ्लांट बढ़ जाते है और वान टैम आपके पास हो तो जो सी ओट फर्टिलाजर होते हैं मैं मैं आज दिया हूँ ये वाले फर्टिलाजर आप दे सकते हो इस और वहत हेल्वी रहे एक चीज में दिखाती ह cray när करने से क्या होते हैं की कि मेरा यह प्लांट है इसका मैंने प्रफ़ार प्रॉनिंग नहीं किया हो जो क्षसे क्या होते बहुत सरे प्रॉंचे से यो जाते हैं और बाड प्रोपर से नहीं आते हैं और फ्लावर भी देखिए बहुत छोटे-छोटे से होते हैं इसलिए आपको प्रोनिंग के अध्यान देना बहुत ही जरूरी होते हैं और प्रोनिंग के बाद जो कटिंग होते हैं आप टाइम के हिसाब से इसको मीठी में लगा और आप महीने में एक बार इस प्लांट का गूराई बहुत ही जरूरी होते हैं क्योंकर नीचे ट्यूबर होते हैं तो इसलिए आप जब भी गूराई करोगे इसका जो प्रपार जो एयर सरपूलेशन बहुत अच्छे से होते हैं plant भी healthy रहते tuber भी healthy रहते हैं roots भी healthy रहते हैं और बहुत अच्छे से कलिया भी खिलते हैं तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा बताना और अच्छा लगे तो like, comment और subscribe कर देना thank you, bye, take care, happy gardening